कोविड के जिन मरीजों में लक्षण नजर नहीं आ रहे या बेहद कम लक्षण है, ऐसे मरीजों को होम आइसोलेशन में रहने की सलाह सरकार की ओर से दी जा रही है। ऐसे मरीजों की संख्या भी बढ़ने लगी है। ऐसे में घर पर ही शरीर का तापमान और ऑक्सीजन का लेवल जांचने के लिए थर्मल स्कैनर और प्लस ऑक्सीमीटर की मांग तेजी से बढ़ रही है।
कोविड के पहले बड़ी मुश्किल से 10 से 20 की संख्या में बेचे जाने वाले ऑक्सीमीटर अब 400 के करीब बेचे जा रहे हैं। स्वास्थ्य को लेकर बड़ी जागरूकता की वजह से इन दिनों उपकरणों को लोग अपनी जेब में ही ऑक्सीमीटर लेकर चलते नजर आने लगे हैं। यह नए उपकरण अब जीवन का अंग बनता जा रहा है। ऑक्सीमीटर 500 से ढाई हजार रुपयों में आसानी से उपलब्ध हो रहा है। मांग से ज्यादा स्टॉक होने से भी ये सस्ते मिल रहे हैं। उल्लेखनीय है कि ये दोनों ही उपकरण फार्मा और नॉन फार्मा दुकानों में उपलब्ध होने से लोग आसानी से खरीद पा रहे हैं। हालांकि गरीब व मध्यम वर्ग की पहुंच से अब भी यह दूर है, क्योंकि इनके लिए एक हजार रुपए और अब अप्रैल और माह के दौरान थर्मल स्कैनर की मांग बहुत बढ़ गई थी। मार्केट में कमी के चलते इस उपकरण की कीमत 8000 तक पहुंच गई थी, लेकिन अब यह आसानी से 1000 से लेकर चौदह सौ रुपए में उपलब्ध है। इसे भी खर्च कर पाना संभव नहीं। कोविड संक्रमित के साथ ही आम लोग भी अपने स्वास्थ्य की घर पर रोजाना जांच के लिए उपकरणों को खरीदने लगे हैं। हालांकि विक्रेताओं का कहना है फिलहाल थर्मल स्कैनर की बिक्री कम हो गई, लेकिन 10 गुना ऑक्सीमीटर की बिक्री हो गई है। INBCN news के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।